घरोंडा जिला परिशत करनाल के वाड संख्या ठारा के चुनाव में महिला प्रत्याशी राजेश राना ने बेहद मजबूती से ताल ठोग भी है राना के चुनावी करेले के उदगाटन पर हजारों के संख्या में ग्रामीन पहुँचे ग्रामिनों ने राजेश राना को जीत का अशिरवाद दिया उन्होंने लोगों को भरूसा दिया कि जीत के बाद उच्छेत्र की समस्या का समाधान प्रमुकता से करेंगी राजेश राना का परिवाद लंबे समय से सबाच सेवा से जुड़ा हुआ है गाउं अराईपुरा में चुनाव कारेले के उध्धाटन के अफसर पर वेद पाल राना और कुल्दी प्राना के लोगपरिता दिखाई दिए है समारो में करीब 5000 ग्रामिन उन्हें आशिरवाद देने पहुँचे राजेश राना और कुल्दी प्राना ने कहा कि बीते वर्षों में उनके वाड में जलापरिशद के तरफ से कोई काम नहीं हुआ है उनकी प्रात्मिक्ता वाड के सभी गाउं में शिक्षा और स्वास्त को बहतर करने की है वो लड़कियों के शिक्षा पर फोकस करेंगे और लड़कियों के लिए स्कूल तक आने जाने के लिए यातायात की ववस्ता करेंगे वाड 18 से जिलापरिशद के उमिद्वार राजेश राना को उगता सूरत चुनावचिन मिला हम स्वास्त है और एजुकेशन को लेके पुर जोर कोशिश करेंगे क्योंकि जिब स्वास्त है ठीक होगा तब हम किसी चीज़ को एहमियत दे सकते हैं शिक्षा के महाद्व में कोई भी लड़कियां है जो दूर जाती है परिशाने का सामना करना पड़ता है हम उनके लिए ये कोशिश करेंगे कि उनको उच से उच सिक्षा प्राप्त कर सके वो बिना किसी मुसीब दो के ग्राउन के विकास में जिला परसे लिए एहम संस्था है और बड़ी जिम्यवारी रहती है महिलाओं को इस वार ज्यादा सामिल किया कि पचास परसे लिए क्या फरक रहेगा इससे महिलाएं जो है वो पूर पूर्पूर फायदा उठाएंगी और सामने आकर अपने फर्स्ट फ्रंट फूट पर अपना काम करके दिखाएंगी लगी देखी कहीं उनके नाम से कोई पत्थर नहीं लगा जीला प्रीशत के माध्यम से तो यही सब देखते हुए हमने चुनाव लड़ने का फैसला किया था और यह हम पिछले पांस साल से इसकी त्यारी में हैं और आप देख सकते हो जो हम जंता के बीच में गए हैं उनके पीर बडुली से बच्चियां चलकर चोटी छोटी चोटी बच्ची हमारी चोरे में आती हैं तो हम परियास करेंगे बीच में पीर बडुली के आसपास कोई एक उसका 10 प्लस 2 का स्कूल कराय जाए जिससे हमारी बच्चियां दूर 6 किलोमीटर पैदल ना जाकर उनको सुबस समय से स्कूल पहुंचाए और छूपने के बाद उनको घर पहुंचाए